हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर ब्रजेश और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोरोना वैक्सीन के बारे में। सब लोग जानते हैं कि 16 जनवरी से भारत भर में covid vaccine लगना शुरू हो चुका है। सबसे पहले ये मिलने वाली है हमारे front line health care workers को। दो प्रकार की वैक्सीन इंडिया में अवेलेबल है। पहली वैक्सीन है covishield जो बनाती है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, और दूसरी वैक्सीन है covaxin जो बनाती है भारत बायोटेक। अब लोगों में काफ़ी सारी चिंताएं हैं, कई लोग एक्साइटेड भी हैं कि अब कोरोना को ख़त्म करने के लिए हमारे पास वैक्सीन आ चुकी है, आ, लेकिन चिंता क्या है? चिंता ये है कि उन्हें कौन सी SIDE-EFFECTS का सामना करना पड़ेगा। तो चलिए इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं पूरी जानकारी covid vaccine के बारे में। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ये कोवी, को, covishield या covaxin, ये जो वैक्सीन बनाई है वो किससे बनाई बनाई गई है। तो ये जो वैक्सीन है इसके अंदर कोरोना वायरस का कोई भी लाइव पार्टिकल या लाइव कुछ भी इसके अंदर नहीं है। इसको बनाने के लिए इन्होंने कोरोना वायरस के जो एंटीजन होते हैं उसका प्रयोग किया है और इसके अंदर ये जो एंटीजन है वो भी है इनएक्टिवेटेड और किल्ड किया हुआ, मतलब ये सिर्फ एक इम्यूनिटी को मोक करता है जो बॉडी के अंदर जाती है। इसके अंदर कोई भी लाइव वायरस नहीं है, ताकि किसी को भी इससे कोरोना वायरस इन्फेक्शन होने की संभावनाएं नहीं रहती है। दूसरी बात, ये जो वैक्सीन है ये किसको मिलेगी? अब सब जानते हैं ये सबसे पहले मिलने वाली है हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स को ये मिलेगी। अब दूसरा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जिन लोगों को कोरोना इन्फेक्शन हो चुका है क्या उनको ये वैक्सीन लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए? डेफिनेटली उनको भी लेनी चाहिए, क्योंकि कोरोना वायरस में भी म्यूटेशन हो सकते हैं। कोरोना में काफ़ी वेरिएंट भी है, सब लोग जानते हैं कि लंदन में इसका एक वेरिएंट है जो काफ़ी फैटल भी माना जाता है, साउथ अफ्रीका भी एक वेरिएंट है। और ये वैक्सीन ना कि हमारे क्लासिकल जो भी चल रहा है सार्स कोविड टू वायरस उसको प्रोटेक्ट करती है, साथ में ऐसे वेरिएंट को हराने भी हमें हेल्प करेगी, तो उनको भी वैक्सीन लेनी चाहिए। अब किस किस को ये वैक्सीन नहीं लेनी चाहिए, और अगर आपको वैक्सीन के लिए बुलावा आता है तो आपको वैक्सीन लेने से पहले आपके जो सुपरवाइज़र हैं या वैक्सीन के एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं उनको क्या-क्या चीज़ें पहले बताना ज़रूरी अच्छा है, क्योंकि सबके लिए ये वैक्सीन नहीं है। जैसे जानते हैं कई लोगों को पहले वैक्सीन से अगर एलर्जी है या किसी भी प्रकार की सीरियस एलर्जी है तो उनको ये बताना ज़रूरी है, क्योंकि ये लोग वैक्सीन नहीं ले सकते हैं। ऐसे भी कई लोग हैं जैसे कि जो लोग पहले से ही किसी को किसी भी प्रकार की इम्यूनिटी को कम करने वाली बीमारी से ग्रस्त हैं, जैसे कि जिनको एच I V है, जिनको आ, कैंसर है, या तो कोई कैंसर की दवाई ले रहा है, या तो फिर इम्यूनिटी को कम करने की कोई भी दवाई ले रहा है जिससे उनकी इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है, इन लोगों को भी ये वैक्सीन नहीं लेनी चाहिए। प्रेग्नेंट महिला है या तो फिर जो महिला है अपने बच्चों को दूध पिलाती है, इनके लिए भी ये वैक्सीन लेना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि अभी तक ऐसे कोई भी स्टडीज़ ऐसी महिलाओं के ऊपर नहीं हुआ है।
जैसे कि सब लोग जानते हैं कि वैक्सीन खुद अपने फेज़ थ्री ट्रायल के अंदर है, उसने अपने टोटल पूरा क्लिनिकल ट्रायल फेज कंप्लीट नहीं किया है, पर हमें ज़रूरत थी इसलिए इस वैक्सीन को बाज़ार में उतारा गया है। इसलिए इस ऐसे महिलाओं के ऊपर अब तक कोई ट्रायल नहीं हुआ है, इसलिए ही ब्रेस्ट फीडिंग या प्रेग्नेंट महिलाओं को इसको लेना नहीं चाहिए। जैसे कि कुछ लोग होते हैं जिनको अगर किसी भी प्रकार का बुखार चल रहा है उनको भी नहीं लेनी चाहिए। जिनको ब्लीडिंग प्रोफाइल है, मतलब जिनको खून निकलना बहुत ही आम होता है, ऐसी बीमारी वालों को भी ये वैक्सीन नहीं लेनी चाहिए। जो लोग पहले से ही ब्लड थिन करने वाली दवाइयाँ जैसे कि इकोस्प्रिन ले रहे हैं, इनको भी अभी ये वैक्सीन नहीं लेनी चाहिए। तो इस इस बीमारी वाले या इस इस प्रकार के सिचुएशन में फंसे हुए लोगों को वैक्सीन लेना नहीं चाहिए, या तो फिर उनको इनिशियल बेस पे उनको अवॉइड करना चाहिए। अब ये जो वैक्सीन है इसका बेनिफिट क्या है, हम ये वैक्सीन क्यों ले रहे हैं? वैक्सीन हम इसलिए ले रहे हैं कि वैक्सीन अपने आप में एक बॉडी के अंदर कोरोना वायरस के लड़ने के लिए एक इम्यूनिटी पैदा करती है, जो इम्यूनिटी हमें आगे जाके कोई भी इन्फेक्शन हमें लगता है उसको बचाने के लिए हमें हेल्प करती है। तो ये एक प्रकार की हमारी बॉडी के अंदर वायरस के अगेंस्ट में इम्यूनिटी पैदा करती है और यही इम्यूनिटी है जो हमें कोरोना वायरस से आगे बचाएगी। दूसरा, जैसे हम लोग जानते हैं कि ये अपने आप में एक हर्ड इम्यूनिटी भी क्रिएट करता है। हर्ड इम्यूनिटी मतलब क्या है कि पूरी कम्युनिटी अगर एक प्रोटेक्टेड हो जा हो जाती है तो इससे भी अगर दो तीन लोग बीच में छूट जाते हैं तो उनको भी आ, कोरोना वायरस लगने में प्रॉब्लम नहीं होगी, आ, वो लोग भी कोरोना वायरस से बच सकते हैं। अब ये जो वैक्सीन है वो कैसे लगती है, मैंने खुद ये 22 जनवरी को लगाई है। ये हम लगाते हैं हमारे यहाँ हैंड के ऊपर, जो हमारा आर्म्स रहता है उसके ऊपर, और ये एक इंट्रामस्कुलर वैक्सीन है। इंट्रामस्कुलर डेल्टॉइड के अंदर हमें यहाँ पे लगती है। इसके दो डोज होते हैं, पहला डोज हमें फर्स्ट डे और दूसरा डोज हमारा एक महीने के बाद दिया जाता है। ये जो वैक्सीन है इसके दो डोज का मतलब यही है कि पहले डोज में ये लोग यहाँ पे एक इम्यूनिटी जो बोलते हैं हम लोग इमीडिएट इम्यूनिटी बोलते हैं, जिसका दूसरा नाम भी है इनेट इम्यूनिटी, ये क्रिएट करता है। और सेकंड डोज में हमें ये लॉन्ग टर्म प्रोटेक्शन के लिए हमें फ़ायदेमंद देता है। तो इसके दो डोज अवेलेबल हैं। अब ये जो वैक्सीन है उसकी क्या SIDE-EFFECTS है, बहुत ही आ, लोग पूछते हैं कि इससे क्या प्रॉब्लम हो सकती है। वैक्सीन के काफ़ी SIDE-EFFECTS है, पर ये बहुत ही मामूली है और इससे हम आराम से एक दो दिन में अच्छे भी हो जाते हैं और ये बहुत कॉमन है। अगर आप मान लें कि अगर आपके किसी बच्चे को अगर छोटा है उसको वैक्सीन लगी है तो जैसे उसको बुखार आना या तो फिर उसका रोना या तो दर्द करना ये कॉमन है। इस तरह से ही काफ़ी SIDE-EFFECTS हैं जो बहुत ही कॉमन पाई गई है जो वैक्सीन लगने के बाद होती है, जैसे कि सर में दर्द होना, बुखार आना, पूरे बॉडी में दर्द हो जाना, किसी किसी को चक्कर भी आते हैं। जहाँ पे सुई लगती है वैक्सीन की उस जगह पे सूजन हो जाना, दर्द होना, वहाँ पे लाल रेडनेस हो जाना या तो फिर वहाँ पे सूजन आ जाना, ये भी बहुत कॉमन SIDE-EFFECTS हैं। कई लोगों को चक्कर आते हैं, ऐसे भी SIDE-EFFECTS पाई गई है। अगर आपको इस प्रकार की कोई भी SIDE-EFFECTS मिलती है तो आप, जैसे कि बुखार आता है तो आप इसके लिए पैरासीटामोल ले सकते हैं। अगर आपको उससे वॉमिटिंग जैसा लग रहा है तो आप वॉमिटिंग की दवाई ले सकते हैं। अगर आपको दर्द हो रहा है तो आप पेन किलर ले सकते हैं। तो इससे आप छुटकारा पा सकते हैं। और ये कुछ दिनों के लिए, मतलब किसी को एक दिन या दो दिन तक रहता है, फिर अपने आप ठीक हो जाता है। तो ये बहुत ही कॉमन SIDE-EFFECTS हैं जो अपने आप में रिवर्सिबल हैं, जिसके लिए आपको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब कौन सी SIDE-EFFECTS है जिससे हमें घबराने की ज़रूरत है या तो फिर इसके लिए हमें आ, सोचना चाहिए। जैसे कि कई लोगों को वैक्सीन लेने के बाद एनाफाइलैक्सिस हो जाता है, जिसके अंदर उनका मुंह सूज जाता है, उनकी ज़बान सूज जाती है, उनके होंठ सूज जाते हैं, सांस लेने में तकलीफ़ होती है, ये SIDE-EFFECTS हैं। दूसरी, कई लोगों को इसकी वजह से उनकी हार्ट बीट बहुत ही फास्ट हो जाती है, चक्कर आ जाते हैं, गिर जाते हैं, बीपी लो हो जाता है। इन लोगों को ये SIDE-EFFECTS हैं, जिसका मतलब है कि उनके कोई वाइटल ऑर्गन को यहाँ पे SIDE-EFFECTS के कारण प्रॉब्लम हुई है। कई लोग बेहोश हो जाते हैं, ऐसा भी हो सकता है। कई लोगों के अंदर इसके अंदर सीवियर एलर्जिक रिएक्शन के रूप में पूरी बॉडी में रैशेस हो जाते हैं, ये भी SIDE-EFFECTS है। तो ये थोड़ी सीरियस SIDE-EFFECTS मानी जाती हैं। अगर आपको इसमें से कुछ भी होता है तो तुरंत ही अपने नज़दीक के डॉक्टर से या तो नज़दीक के वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेटर या किसी भी हेल्थ केयर सेटअप के अंदर आप जाके उसका इलाज करा सकते हैं। ऐसी कोई बहुत सीरियस, मतलब इसका मतलब ये नहीं कि ये कोई जानलेवा बीमारी SIDE-EFFECTS हैं, लेकिन अगर आपको तुरंत इसका हल ले लेंगे तो आपको कुछ भी नहीं होगा। तो ये है इसकी SIDE-EFFECTS के बारे में को क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए। और ये जो साइड जो वैक्सीन है, ये अब बहुत ही कॉमन ये भी क्वेश्चन करते हैं लोग कि भाई ये SIDE-EFFECTS हैं, इसके कब तक हमें इम्यूनिटी देगी, मतलब प्रोटेक्शन हमें कब तक मिलेगा। तो ये जो भी कोवे covishield या तो covaxin जो वैक्सीन है, उनके निर्माता ने खुद बोला है कि कम से कम तीन महीने तक तो ये आपको प्रोटेक्शन देगी ही देगी, उनकी खुद की स्टडीज़ के अनुसार। ये उसके शॉर्ट टर्म फॉल है कि इतना कम से कम इतना महीना तो आपको इसका प्रोटेक्शन मिलेगा, वो भी आपका सेकंड डोज ख़त्म होने के बाद। अब ये लंबा और कितना देगा, मतलब how long, मतलब ये छः महीने तक भी दे सकता है, नौ महीने तक भी दे सकता है, या तो दो साल तक भी दे सकता है। तो ये किसको कितनी इम्यूनिटी लंबी चलेगी, अभी तक ये डिसाइड मतलब ये पक्का नहीं हुआ है। तो ये वेरी करता है इंडिविजुअल के ऊपर कि उसकी कितनी इम्यूनिटी उसके अंदर जनरेट हुई है। तो कम से कम तीन या चार महीने तक तो ये देगी, आगे और भी दे सकती है, उसकी भी गुंजाइश इस प्रकार से है। तो आशा है कि आपको वैक्सीन के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई सवाल है या आपको कुछ पूछना चाहते हैं वैक्सीन के बारे में तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ले सकते हैं। Thank you.